फ्रेंड्स तो चलिए आज हम बनाएँगे dahi sooji toast. इसके लिए मैंने एक कटोरी ये बारीक वाला सूजी लिया है और एक कटोरी फ्रेश दही लिया है। दही हमें खट्टा नहीं लेना है और स्वाद के अनुसार हम नमक ले लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे हम। इसमें एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अगर आप एक कटोरी सूजी लेते हैं तो आधा कटोरी भी दही ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने इक्वल ही लिया है क्योंकि बच्चे इसी बहाने दही खा लेते हैं। अब इन सबको अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। इन्हें सुबह सुबह के नाश्ते में बच्चों के टिफ़िन के लिए या शाम को स्नैक्स के रूप में बनाकर खा सकते हैं। ये घोल देख सकते हैं, हमारा तैयार हो गया है। तो अब इसे ढककर हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। अगर आप मोटा वाला सूजी लेते हैं तो रेस्ट पे दस मिनट के लिए ढक के रखना होगा। पाँच मिनट हो गया है तो हम चेक करेंगे, बैटर हमारा पहले से काफ़ी ज़्यादा हो गया है। अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप इसकी जगह हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और आपके पास जो भी सब्जियां हो वो कट करके आप इसमें डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बैटर हमारा तैयार है। यहाँ पर मैंने चार ब्राउन ब्रेड लिया है। अब इस पर बैटर को अच्छे से हम लगा देंगे। इसी तरीके से हम सभी ब्रेड पे बैटर को लगा लेंगे और तवा को तब तक गर्म करेंगे। बैटर हमारा लग गया है ब्रेड पर, तवा भी गर्म है। इस पर अब हल्का सा हम तेल लगाएंगे। आप इसकी जगह बटर भी लगा सकते हैं या घी भी लगा सकते हैं। अब जिस साइड से बैटर है उस साइड से पलट कर इसे हम सेक लेंगे। इसे सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी और कितना हेल्दी नाश्ता तैयार हो गया है और बच्चे भी इसे आसानी से टिफ़िन में खा लेते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।